नाइनटीन्थ अगस्त को Atomic Energy Education Society ने रिलीज़ किए हैं मुंबई रीजन के लिए कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे पद for the post of PGT, TGT and PRT. अब इन पदों के डिवीजन के लिए मैं संपूर्ण जानकारी आप लोगों को मैप आउट करके बताने वाली हूँ एंड आप लोगों को ये भी पता चल जाएगा कि आवेदन कब से करना है, क्या-क्या प्रोसेस रहेगा सिलेक्शन का। एंड सबसे खास बात, मज़े की बात यह है कि आपको बहुत ज़्यादा कुछ डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत नहीं है इस कॉन्ट्रैक्चुअल नौकरी के लिए। अब कितनी सैलरी है, सबसे पहले हम सैलरी से शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे AEC schools and junior colleges के लिए मुंबई रीजन में ये चौथे फेज़ में नौकरी आ रही है कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की टीचिंग पोस्ट पर। तो उसको लेकर के हमारा जो सैलरी स्ट्रक्चर रहेगा वो कुछ इस प्रकार है कि सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये आप लोगों को पर मंथ मिलेंगे, या फिर दूसरी कंडीशन ये है कि आपको टू ट्वेंटी रुपीज़ पर क्लास यानी कि आवरली बेसिस पे मिलेंगी। आ, ये सैलरी ब्रेकअप है, लेकिन इसमें एक खास बात यह है कि टू ट्वेंटी रुपीज़ में मिनिमम पाँच क्लासेस आपको मिलेंगी ही मिलेंगी। तो ये चीज़ साथ में मौजूद है, मतलब restricted to maximum five periods per day. तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अच्छा, यहाँ पर एज लिमिट भी दी जा दी जा रही है कि पचास साल मेन के लिए है, फिफ्टी फाइव ईयर्स वुमेन के लिए है एंड सिक्सटी फाइव ईयर्स जो है वो जो भी अगर रिटायर्ड टीचर्स हैं के वी एस, एन वी एस या AEES के या किसी गवर्नमेंट स्कूल के, तो उनके लिए है। टीजीटी पोस्ट पर मैं बता देती हूँ, सिमिलर सैलरी स्ट्रक्चर है, या तो पर मंथ है या आवरली बेसिस पे है। तो छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये पर मंथ या फिर दो सौ दस रुपये है आपको पर आवर के बेसिस पे, जिसमें मैक्सिमम फाइव क्लासेस आपको पर डे दिया जाएगा। यहाँ पे एज लिमिट पैंतालीस साल जो है मेन के लिए है, पचपन साल विमेन के लिए एंड साथ में सिक्सटी फाइव ईयर्स ही रहेगी बाकी जो रिटायर्ड टीचर्स है गवर्नमेंट स्कूल है उनके लिए। पीआरटी म्यूजिक जो या उसके लिए या फिर प्रेपरेटरी टीचर के लिए आपका इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये पर मंथ रहेगा या फिर एक सौ सत्तर रुपये पर आवर पे रहेगा, जिसमें अगेन फाइव क्लासेस हैं। आपकी जो एज लिमिट है वो चालीस साल मेन के लिए है, पचास साल विमेन के लिए एंड सिक्सटी फाइव ईयर्स ही रहेगी बाकी रिटायर्ड टीचर्स के लिए। अगर आप पहले से ही जो तीन फेजेस में यहाँ पे भर्ती आई थी कॉन्ट्रैक्चुअल पोस्ट पे, उस पर अगर आप अपीयर हुए थे, एम्पैनल हुए थे, तो फिर आपको इसके लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बहुत भारी भरकम नहीं है। अगर आप पीजीटी पोस्ट के लिए अपीयर होना चाहते हैं तो आपके पास मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। अगर मास्टर्स डिग्री नहीं है तो या तो आपके पास छः साल का इंटीग्रेटेड कोर्स हो जिसमें आपका वो बीएड भी होता है, ट्वेल्थ क्लास के तुरंत बाद बीएड के साथ आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया तो वो आपका जो है मान्य रहेगा। या फिर अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है और साथ में ग्रेजुएशन किया है, किसमें, या तो बी ए एड में किया है या फिर बी एस सी एड में किया है, तो आप एलिजिबल रहेंगे। अगर मैं बात करूं पीजीटी में तो तीन सब्जेक्ट्स पर रिक्वायरमेंट है, या तो PGT PGT English, physics and computer science के लिए तो आपके पास वो रिक्वायरमेंट होनी चाहिए जो मैंने अभी मेंशन करी।
इसके अलावा आपको क्लासेस ऑनलाइन भी लेनी पड़ सकती है, तो आपके पास कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी की नॉलेज हो, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी हो, इन साथ में लैंग्वेज आपको इंग्लिश मीडियम में क्लासेस लेनी आनी चाहिए, तो वो चीज़ मैटर करेगी। दूसरी टीजीटी पोस्ट के लिए एक बार हम रिक्वायरमेंट देख लेते हैं। तीन साल का या तो आपके पास बैचलर डिग्री हो ग्रेजुएशन में, ठीक है, आ, अब उसमें आपका खुद का सब्जेक्ट यहाँ पे मैटर करता है, या फिर चार साल का आपका इंटीग्रेटेड कोर्स हो, यानी कि बीएड के साथ आपका जो ग्रेजुएशन है। अब इसमें अगर आप टीजीटी इंग्लिश के लिए अपीयर हो रहे हो तो इंग्लिश आपकी तीनों साल में होनी चाहिए वो ग्रेजुएशन में। अगर आप टीजीटी सोशल साइंस में टीचर बनना चाहते हो तो यहाँ पे जो आपकी रिक्वायरमेंट रहेगी उसमें आपके कुछ सब्जेक्ट्स रहेंगे, for example history, geography, economics, political science in, या फिर हिस्ट्री या ज्योग्राफी। मतलब आपके पास हिस्ट्री या ज्योग्राफी में से एक सब्जेक्ट होना चाहिए एंड बाकी जितने भी रिमेनिंग है इनमें से कोई एक और सब्जेक्ट होना चाहिए, तो एटलीस्ट दो सब्जेक्ट्स इनमें से होने चाहिए दो सालों में। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सोशल साइंस के लिए। ये बाकी सारे टीचिंग एग्जाम्स में भी वैलिड होता है। हिंदी और संस्कृत में अगर आप टीजीटी कर रहे हो तो हिंदी एंड संस्कृत में कम से कम दो साल आपके ग्रेजुएशन ईयर्स में होने चाहिए ये सब्जेक्ट। मैथमेटिक्स और फिजिक्स में हो तो मैथ्स एंड फिजिक्स आपके ग्रेजुएशन में होने चाहिए in at least two years, for two years के लिए। स्पेशल एडुकेटर के लिए जो रिक्वायरमेंट है टीजीटी के लिए वो कुछ ऐसी रहेगी, जैसे बैचलर्स डिग्री आपकी हो या रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, ठीक है, स्पेशल एजुकेटर के लिए। अब इसके अलावा बीएड हो आपकी स्पेशल एजुकेशन में, ये एक इम्पॉर्टेंट, अ, इसका एस्पेक्ट होगा। इसके अलावा या फिर अगर आपका बीएड स्पेशल एजुकेशन के अलावा किसी दूसरे सब्जेक्ट में है तो दो साल का डिप्लोमा हो आपका स्पेशल एजुकेशन में रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, या फिर बीएड हो आपकी किसी भी सब्जेक्ट में स्पेशल एजुकेशन के अलावा, तो इसके साथ साथ आपका पोस्ट ग्रेजुएट प्रोफेशनल डिप्लोमा होना चाहिए स्पेशल एजुकेशन में। मतलब स्पेशल एजुकेशन का एक एस्पेक्ट तो होना चाहिए इस फॉर्मेटिव ईयर्स में आपका, ठीक है। डिजायरेबल मतलब जिनके पास स्पेशल बीएड लर्निंग डिसेबिलिटी में है या फिर एडिक्वेट एक्सपीरियंस है ना उसके अलावा, तो आप हैंडल कर सकते हो डिफरेंटली एबल्ड सिटीजन को भी, चिल्ड्रन को, तो ये एक डिजायरेबल होगा, मतलब आपके ब्राउनी पॉइंट्स बनेंगे इसमें। नेक्स्ट टीजीटी अगर कोई फिजिकल एजुकेशन मेल के लिए अपीयर होना चाहता है तो फिर उसके पास बैचलर डिग्री हो फिजिकल एजुकेशन की, ठीक है। चलिए आगे हम बात कर लेते हैं कि आपकी जितनी भी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है, आपके जो आवेदन प्रक्रिया रहेगी उसके लास्ट डेट तक होनी चाहिए, वही आपकी एलिजिबिलिटी की कट ऑफ डिसाइड करता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि इसमें भी ऑनलाइन प्रक्रिया, computer knowledge and English knowledge होनी चाहिए। पीआरटी पोस्ट के लिए एक बार बात कर लेते हैं, इसमें आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, बेसिक रिक्वायरमेंट है आपकी फिफ्टी परसेंट से। इसके अलावा दो साल का आपका डिप्लोमा हो, ठीक है, या तो डीएलएड हो, या फिर चार साल का आपका बीएलएड हो, या फिर दो साल के आपके पास डीएड डिग्री हो रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन से। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं अगर कोई प्रिपरेटरी टीचर बनना चाहता है बाल वाटिका के लिए, वो जो है सीनियर सेकेंडरी या हायर सीनियर सेकेंडरी जो है उसका पास होना चाहिए, या उसके इक्विवेलेंट कोई भी डिग्री है, या इंटरमीडिएट भी लिखा हुआ है टेंथ।
दूसरी रिक्वायरमेंट ये है कि आपका डिप्लोमा हो नर्सरी टीचर एजुकेशन में या प्री स्कूल एजुकेशन में या early child care childhood care and education programme में, जैसे डीईसी एड कहते हैं उसके इक्विवेलेंट और ये जो ड्यूरेशन है ये एक से लेकर दो साल का होना चाहिए, ठीक है। आ, या फिर अगर इनमें से कुछ नहीं है तो आपका अगर बीएड है एनसीटी से रिकॉग्नाइज तो फिर चलेगा। इसके अलावा तीसरी रिक्वायरमेंट ये है कि आप ट्वेल्थ में आपका इंग्लिश एज अ सब्जेक्ट होना चाहिए। चौथी रिक्वायरमेंट ये है कि इंग्लिश मीडियम में आपकी प्रोफिशिएंसी, आप इंग्लिश मीडियम में क्लासेस डिलीवर कर सको, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Computer knowledge and English medium की बात तो यहाँ पे हो गई। अब बात कर लेते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन। दो मोड्स यहाँ पे गिवन है, पहला होगा आपका रिटन टेस्ट, दूसरा स्किल टेस्ट। रिटन टेस्ट में आपको 50 मार्क्स के एमसीक्यूज दिए जाएंगे जो आपको डेढ़ घंटे में सॉल्व करने हैं। अब आपको मिनिमम 50% इसमें स्कोर करना है सामान्य वर्ग के लिए। अगर आप S C, S T, O B C या दिव्यांग है तो आपको 45% मिनिमम स्कोर करना है ताकि आप दूसरे पड़ाव यानी कि स्किल टेस्ट में पहुंच सको। स्किल टेस्ट में जो शॉर्टलिस्टेड, मतलब जो रिटन टेस्ट में शॉर्टलिस्ट होंगे वो स्किल टेस्ट के लिए अपीयर होंगे एंड उसके बाद आपको टेम्परेरी बेसिस पे नौकरी मिल जाएगी मुंबई रीजन के लिए, ठीक है। अब आपको ये एग्जाम डेट दी गई है, जैसे कि टीजीटी पोस्ट का जो एग्जाम है वो 27 अगस्त को है और उसके बाद जो स्किल टेस्ट होगा वो अगले दिन है 28 अगस्त को। प्रेपरेटरी टीचर जो बाल वाटिका के लिए 27 अगस्त को एग्जाम है। पहली शिफ्ट में जो आपका एग्जाम है वो 9 से 10:30 बजे है, डेढ़ घंटे का, और अगले दिन आपका अगेन स्किल टेस्ट होगा। जो भी परास्नातक शिक्षक पीजीटी पोस्ट के लिए अपीयर हो रहे हैं तो इनका 27 ऑफ अगस्त को रिटन टेस्ट है एंड 28 को स्किल टेस्ट है। मतलब 27 को आपका सारे रिटन एग्जाम है, 28 को स्किल टेस्ट है। पीआरटी का भी यही है, लेकिन टाइमिंग चेंज हो गई। पीजीटी और पीआरटी की टाइमिंग है 11 से 12:30 बजे, ठीक है। और जो आपके स्किल टेस्ट होंगे वो साढ़े आठ बजे से होंगे सभी पोस्ट्स के, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट मैं बता देती हूँ जनरल इंस्ट्रक्शंस कुछ दी गई है, क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, कितना पहले आना है आपको और क्या आपका प्रोसीजर होगा। तो ये एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है सभी AEES वाले अस्पायरिंग कैंडिडेट्स के लिए जो नौकरी चाहते हैं, चाहे आप अपना एक्सपीरियंस बनाना चाहो, चाहे आप अपने सब्जेक्ट पर होल्ड पाना चाहो, या फिर अपने फॉर्मेटिव ईयर्स में इतना एक्सपीरियंस बिल्ड कर लो कि आगे जब आप परमानेंट पोस्ट के लिए नौकरी में के लिए जाओ तो वहाँ पर आपकी आप, आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन हो जाए। तो अगर आप किसी भी टाइप की और टीचिंग एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हो, यहाँ पर हमारे साथ चैनल पर लगातार जुड़ सकते हो एंड इसी प्रकार की और जानकारी के लिए भी हमारे साथ इस चैनल को पर जुड़े रहें, सब्सक्राइब करें teachers adda को। Thank you so much.